एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।
प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
Friends नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं एस्ट्रो तक की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 25 मई 2023, ज्येष्ठ शुक्ल षष्ठी पर चंद्रमा कर्क राशि और पुष्य नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा एक, शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ दिशा रहेगी पूर्व, राहु काल रहेगा दोपहर को डेढ़ बजे से शाम को तीन बजे तक का। सर्वार्थ सिद्धि, अमृत सिद्धि, गुरु पुष्य और रवि योग, ये चारों रहेंगे सुबह पाँच बजकर छब्बीस मिनट से लेकर के शाम को पाँच बजकर चौपन मिनट तक। बड़ा विशेष दिन है। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह दस बजकर छप्पन मिनट से लेकर के दोपहर में एक बजकर तेईस मिनट तक। विशेष क्या है, ज्येष्ठ स्कंद षष्ठी है और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी भगवान स्कंद यानी कार्तिकेय से जुड़ा हुआ है। संतानहीनता से कैसे मुक्ति मिलेगी ये आपको बताएंगे, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखेगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। आर्थिक क्षेत्र ठीक रहेगा, लेन देन में सतर्क रहें, प्रेम जीवन खुशनुमा रहेगा, बाहर घूमने फिरने की योजना बनाएंगे, छात्रों का मन पढ़ाई में लगेगा। उपाय ये करें कि पूर्वोत्तरमुखी होकर ओम का जाप करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कारोबार सफल रहेगा, नौकरी में उन्नति मिलेगी, शिक्षक छात्रों को सहयोग देंगे, परिवार में आनंद रहेगा, जीवन साथी से मन की बातें कहेंगे। उपाय ये करें कि पूजा घर में मक्का के दाने चढ़ाएं, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। कोई खुशखबरी मिलेगी, व्यवसायिक फैसले लेंगे, धन लाभ होगा, निजी यात्रा के योग हैं, घर में तालमेल बढ़ेगा, कार्यक्षेत्र में मदद मिलेगी। उपाय ये करें कि पानी में नींबू और शहद मिलाकर पिएं, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कार्यक्षेत्र में लाभ होगा, रोजगार संबंधी कामकाज सफल रहेंगे, धन लाभ के मार्ग खुलेंगे, छात्र मन लगाकर पढ़ेंगे, मित्रों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करें कि भगवान विष्णु पर सूजी चढ़ाएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला।
पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। हर किसी पर भरोसा ना करें, करीबी हानि पहुंचाने का प्रयास करेंगे। दफ्तर में कामकाज में देरी होगी, धैर्य से लाभ होगा, सेहत ठीक रहेगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब बालक को पपीता दान करें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की बात करेंगे। आपका मन धर्म कर्म में रहेगा, दर्शन करने मंदिर जा सकते हैं, मित्रों से मुलाकात होगी, साझेदारी से किए गए काम सफल रहेंगे। साझेदार से हालांकि कुछ अनबन होगी, समझदारी से काम लें। उपाय ये करें कि उत्तर पूर्व मुखी होकर पूजा पाठ करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो योर फेट।
बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। दोस्तों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, जीवन साथी उपहार देगा, पिछले कामों की तारीफ होगी। वकील इस राशि के सफल रहेंगे, सुख सुविधाओं में वृद्धि के योग हैं। उपाय ये करें कि पीपल के नीचे दीपक करें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। दफ्तर में कामकाज में व्यस्त रहेंगे, निवेश से पूर्व अनुभवी की सलाह जरूर ले लें। बच्चों की सफलता से गर्व होगा, शाम दोस्तों के साथ में बिताएंगे। उपाय ये करें कि किसी भिखारी को फल दान करें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। सामाजिक कामों में व्यस्त रहेंगे, परिवार के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, रिश्ते मधुर रहेंगे, कारोबारी यात्रा से लाभ होगा, खास मित्र से संपर्क होगा। उपाय ये करें कि केसर से दिवाकर लिखकर पूजा घर में चढ़ाएं। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। धन क्षेत्र ठीक रहेगा, रिश्ते मजबूत होंगे, छात्र विषयों में रुचि लेंगे, पुराने मित्रों से संपर्क होगा, शाम में परिवार के साथ में घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करेंगे क्रीम शेड के कपड़े पहने, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। अचानक लाभ होगा, कानूनी मामले सुलझेंगे, भविष्य से जुड़े खास फैसले लेंगे, संगीत में रुचि बढ़ेगी, खास मित्र की सलाह से लाभ होगा। उपाय ये करें कि कागज़ पर बुम लिखकर किचन में रखें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। किसी ज़रूरतमंद की मदद करेंगे, दाम्पत्य सुखी रहेगा, दफ्तर में नई जिम्मेदारी मिलेगी, परिजन सहयोग देंगे, करियर में उन्नति के मौके मिलेंगे। उपाय ये करें कि हल्दी से मस्तक पर तिलक करें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का। वो विशेष उपाय जो संतानहीनता से मुक्ति दिलवाएगा। देखिए खास दिन है, भगवान कार्तिकेय का दिन है, स्कंद षष्ठी का दिन है ज्येष्ठ महीने के। ऐसे में क्या करें, भगवान कार्तिकेय का पूजन करें और भगवान कार्तिकेय पर एक मिट्टी का खिलौना चढ़ाएं और चढ़ावा जो खिलौना है किसी गरीब बच्चे को दान दे दें। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम शरवण भवाय नमः। आश्वस्त करता हूँ संतानहीनता से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।